श्री गाजनमाता यूथ बिर्गेड वारत आपका आर्दिक स्वागत करता है दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं पडियार वंस के कूल बुसन राव ठाकूर बेला जी पडियार का इत्यास पडियार वंस के कूल भूसन राव बेला पडियार विक्रम संथ चब देशों के बिल्कुल अंत में या विक्रम संथ पंद्रसों के आरम में अर्था दोनों सद्यों के संधिकाल में गाउं चायन तसील फलोदी में सादूल सीं पडियार के गर एक बालक का जनम हुआ जिसके नामकंद संसकार में नाम रखा गया बेला उससे में किसी को ग्यात नहीं था कि आगे चल कर यही बालक राठोडों के जोत पुर्मंडो राजिक पुनिस्तापना में वे बिकान राजिक नवी नीव डालने में साइक बनेगा बेला बच्मन से ही बड़ा होनार था तता विसो रुस्ता में आते आते तो इसके विलेक्शन गुनों की चर्चाए पाउन की तरह आसफास फेलने लगी पूरे योवन पर आते आते तो बेला अस्तर सुस्त्रों से पूर्ण प्रागत हो गया इसके तल्वार के करतब देख लोग दांतों तल्यंगली दुबाने लगे इसक गोड़ों को प्रिक्शन देना था गोड़े पर स्वार होकर अपनी तल्वार का उनर दिकाना वस यही दिन चरिया थी बेला की तीरे दीरे बेला गोड़ों का जबर्दस्त पार्क ही बन गया वे गोड़ों की नसल का वर्गी करन करने में सीध हस्त था गोड़े की लगाम पकड़ कर हाथ फेरते फेरते ही गोड़े के सब गुन ग्यात कर लेता था गोड़ों के साथ रहते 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 बेला गोड़ों को एक अच्छे वेद बन गया बीमार गोड़े को देखर बेला देशी जड़ी बूटियों से त्यार दवा देता तो गोड़ा तुरंत हुए बिसांत हैं सोब में सबाव का नवयूग था दूड़ा सी गुण बेला में इस वह दें थी समय से पूरुए प्रत्यकाम का लाव यहानी का प्रत्यवर वोरा बताने में में सक्सम था जोदों जी पीता राव इडमल जी रणमन को विक्रमसब चब्द शपिचारमंगे में में सीशोदियों ने अपना ही महल में मंदौर प्रदिकार रियृता उस समय में उसक्रमान प्रशी सोधियों का दिगार भी कम संद 15-10 तक काइम रहा इन 16 सालों मंडोर वापस लेने के लिए जोदा नाने काकरमन की अपना तो हर बार मुग की खाने पड़ी सता वहीं जोदा का कोई ठोट हिकाना था नहीं सो एक गाउं से दूसरे गाउं फिटते रहते थे इस दोरान साथ चलने को बेला भी संग्रस त्यार हो गया अब जोदा को एक चत्तुर और बुद्धिमान योदा सलाकार के तोर पर मिल गया ताकि मंडोर वापस लेने है तूसला मसवर की अजास के जोदा वे बेला के आपस विचार विम्वर्स में दूर दसी वे निती निपून बेल पडियार ने जोदा जी को सला दी कि इन छिटे पुट आकरमनों से मंडोर पर अपना अधिकार होना संभूत तो है नहीं बलकि अपनी सक्ति को भी दिन परती दिन छिन होती जावेगी अते हमें थोड़ी डील देकर गोपनिये डंग से आसपास गिठिकाने दारों को अपन में विश्वास लेकर उनकी मदद से सामरिक सक्ति का परपूर संचे करके फिर उच्छी समय देकर मंडोर वापस लेने के लिए आर्प या पार की निती से आकरमन करना चाहिए जो मारुद्य जिग आकरी आकरमन हो बले इसमें कुछ समय ओर लग जाए बेला की रण निती अनुसार आसपास की ठिकाने दारों को विश्वास में लेकर उनकी मदद लेकर पूरी त्यारी के साथ उच्छी समय पर विक्रम संच 15-10 में मंडोर पर अचानक हमला इतनी तेजी से किया कि सिसोधियो को संबलने का मोका ही नहीं मिला और मामूली से मुक कोसल एम वे सोरिय से राव जोदा इतना प्रवेत हुआ कि बेला को समान जनक पद देकर अपने दर्बार में रख लिया बेला पढ़िया जोदोजी का एक वफादार साथी ही नहीं वरन उसकी निष्टाए सदेव ही ए संदीग्द बनी रही सिसो दियो राठोडो में वेर का बीज तो पढ़ी ही चुका था सो राणा कुमबा जब मेवाड के रासियां से बरारूड हुआ तो मारवाड उसकी आंकों में क्रिक्री की तरह रड़ करा था सो आउसर देकर राणा कुमबा बारी सन्यबल के साथ मारवाड को रोंद ने आगे बढ़ा इधर रावजोदा भी बारी सन्यबल के साथ मुकाबले को आगे बढ़ा तता गोड़वाड के आसपास दोनों से नयामने सामने अपने अपने खेमों में डट गई तता किसी भी स सकतिया आपस में ही लड़कर खतम हो जाने पर तुली है क्या इस मेवाड मारवाड के विनास को रोका नहीं जा सकता तब नापा बोला बेला जी आपकी सोच से मैं सहमत हूँ परंतो होनी को टाल नहीं सकता बेला बोला टाला जा सकता है कुमबा आपका बेहनों ही है जो आप जाकर उसे समझाओ इधर में राव जोदा को समझाता हूं इन विनास को रोकने में बेला वेनापा सपल हुए तता दोनों की संदी कराकर बोले कि आज से गोडवार की दक्षिन शिमा मेवार की तता उत्री शिमा मारवार की होगी ऐसी थी ती बेला पडियार की दूर जो परतिवर्स उलके निकारिय करने वाले परतिवाव को प्रदान किया जाता है सांतिकाल में राव जोदा ने जोदपूर नगर की स्ताबना की तथा अपनी राजानी मंडोर से उटा कर जोदपूर लाया अब राव जोदा ने अपने राजी को सुदर्डवे विक्सित कर ने की ओर ध्यान दिया विक्रम साउंद पंदर सो पंदर से इस्वी चब्दे सो गुण सेट में जोदा ने मंडोर के निकट चिडिया की पाड़ी पर अपने नाम से जोद्पुर्ण अगर बसे जिसे विश्य पर ये दोवा पर सिदे पनरे से पनरोतरे जेट मास पकजार जो जोदो जी के बड़े पुत्र निम्बो जी की मिर्थित उनके सामने ही हो गई थी उसके बाद विक्का जी की गद्दी के अधिकारी थे परन्तों अपने पिता की इंचा का समान करते हुए उन्होंने अपना ये अधिकार अपने सोतेले छोटे बाई के लिए त्याग दिया अपने पिता के छोटे से वेंग्ये से आहत होकर पितर बक्त बिक्का ने अपने पिता से बोला कि मुझे मुझे मूं मांगे चंद सूरवीरों को अपने साथ ले जाने का वचन दो तो आपका ये पूत्र नेराजी स्थापित करने में उसी सक्सम होगा जोदा बोला वचन देता हूं बोलो कौन-कौन से सूर्वीर चाहिए बिक्का ने अपने पित्ता को वचन वद करने का कर्ण था कि जोद्धा दोरा विश्वस्त पात्रों निति नुपुने दिफ्ति गुडशोर वे निष्टवान बेला पडियार को देने में पूरा-पूरा शेंशी था नहरा से उप्रांद विक्रम समथ 15-22 आश्विन सुधी तद दस तद अनुशार इस्वी से जब्देशो पेंसर तारिक 30 सितंबर को विक्का अपने चाचा कांधल जी बाई बिदा मामा नापाव है बेला पडियारादी जबाजो कफिला लिये अंजानी राहो पर नवराजी किस् बिका राजस्वार ने ना कोई मांगयो मोल अमला बेला आपने रंग बेला पडियार इनके अत्रिक्त उस समय इनके साथ चाचा मंडेला रूपा और मांडण बाई जोगा तता केई स्वामी बक्त और इत चिंतक भी थे जिनमें मेता लाला और लखन तता पच्छाउत मेता वर्शिंग के नाम से विशेस उलखनिये हैं इस अउसर पर उनके साथ सो गुड़सवार तता पांस उपेदल से ना थी ततकल इन समय में के युद्धों में गोडों की एहम भूमिका थी तता गोडों के विशेसक बेला पडियार साथ थे जो अद्पुर से परिस्तान कर्म यह काफी लकूत दिन चोहल तता वहां की भूमी पर एदिकार कर वहां से कोडम देसर पहुंचे तता वहां पर विक्रम समद्पंदर सो गुंटीस इसवी सब्दे सो बाहुतर में बिक्का ने अपने आपको राजा गोसित किया तता बेरुजी गोरुजी की स्ताबना की तत बिक्रम ने अपने राज ये वे सेना का विस्तार किया अभी तक बिक्का वे उसके साथ योग किसी सत्रु का कोई विशेस सामना करने की नोबत आई नहीं थी विक्रम समद्पंदर सो पैंतीस इसवी सब्दे सो इठितर में बिक्का जी ने कांदल बिदा ना ना पावे गड़ बनाने की योजदा बनाई परन्तु बाटियों ने घोर विरोध किया तता जैसल मेर के राव कहर के बेटे कलहन करन ने अपने दो जार सेनी को के साथ बिक्का पराकन्वन कर दिया इस गमासन यूद में बिक्का कांदल बिदा बेला पढ़ियार किसी के आतों कलहन मा परा गया तो विजह विजह विक्का की हुई परन्तु बाटियों की छेड़ चार जाड़ी रही तब निती निपोंट बेला ने विक्का को शला दी कि ये छिटे पुटे प्रती दिन की घटनाई हमारी सकती चिन करती जाएगी अते यही उत्तित है कि हमें यहां गड़ नि चैसे में रात्ति काटी पर गड़ निव रखी और उस गड़ के पास ही विक्रम संथ 1545 इस्वी संथ 13 अप्रेल सब्ड़ सुट्याशी की विशाक सुकला दो वार सनिवार को अपने नाम पर विकाने नगर भसाया इस सम्मंद में परसी दोवा है पनरई से पताय लेवे सु विशाक सुमेड थावर बीज थरपियों विके विकानेर रात्ति गाटी गड़ निर्माण एंव विकाने नगर निर्माण के बाद राज्य विस्तार है तुर राव विकाने जितने भी युद किये हैं उनमें बेलापडियार की भूमे का कोई भी इत्यास का जानकार बुल अस्वार की जागिर परदान करना जब राव विका का विका ने राज जी सुदूर्ड और चारो और से पूर्णतिया सुर्क्सित हो गया तब बेला पढ़िया ने अपनी निष्टा है उसे जारी रखते हुए अपने बसने है तू थोड़ी सी भूमी देने है तू राव विक से अर्ज की जो मंजूर करते हुए एक अस्वार की जागिर परदान की सो बेला ने अपने नाम से बेलासर गाउं विक्रम संद पंदरसु संचास इस्वी संच अब्दे सो नबे में बसाया जहां आज भी बेला के रंसर संगन से जंसें के हमें आबाद है एक अस्वार गोड़ा थोड़ी दूर तक ही फेर पाए क्योंकि चारण हाज जोड़कर खड़े हो गए और चानों की जमिन पर अतिकर्मन छेत्रियों को सभा नहीं देता पूरों में दो कोस पर जाटों का गाउं तेज रसर था जो पहले से ही किसी जागिर का गाउं था परनतों फिर भ आई अते डाई तीन कोस तक गोड़ा फेर कर भूमे पर आदिप्य जमाया बेला सर की बोगोले की स्थिति चारों और से शिक्ड़ी हुई है अगर बेला जी को खुली चपाट भूमे नापने को मिल जाती तो आज इस गाउं का छेतपल विशाल होता क्योंकि बेला के जोड बीका जी ने अपने मामा नापा साखला को परदान की ती फो अपने नाम से नापा जी निरे नापसर गाउं बसया जो की बेलो सर से 30 कोस के फेस फासले पर Π olabilirता है तो था सिंथ गाओं पेले से अबाद था नापोजी एक अच्छे सबून विचारक भी थे तो एक बार बिलो जी से बोले कि हम सबून विचारक कर ये मालूम करना चाहिए कि एक साथ मसे बिलल जी सबून आपशरक कर रहे हमारे वनसुजों का बहुषय काल केसा रहेगा सो एक दिन नापार जी वे बेलो जी सगून विचार के लिए रात में विकानेर से गोड़ो पर सवार होकर पहले नापार सर पहुंचे यह उदर बजा खटखटा कर सांखलों से पूचा की जाग रहे हो या सो गए अंदर से किसी सांखलें ने जवाब दिया अब यहां कोन जागता मिले गए यहां तो सोपा पढ़ गया सोपा रातरी के उस समय को कहते थे जब गाउं में चेहल पहल बंद सी होकर सनाट अपसर जाता नापाजी बोले बेला मेरे वंसका तो सोपा पढ़ गया अर्थाद मेरे वंसक इस गाओं में लंबे समय तक आबाद नहीं रहेंगे तावास्त हमें उनकी बास सत्य थाबित हुई आज नापासर में नापाजी का वंसक एक भी गर आबाद नहीं है अब दोनों गोड़ों पर बेला सर पहुँचे तब तक रात और गेरी हो चुकी थी तो दर्माजे पर दस तक देकर आवाज लगई सो गई या जाग रहे हो किसी बढ़ियार ने जवाब दिया कि अभी तक तो पढ़िया हाँ नापो जी बोले कि बेला तेरे वंसक इस गाउं में बहुषिय में ब्याबाद रेंगे तावंस विस्तार होगा नापो जी के मूँ से अचानक वानी फूटी की सांख खला सोपो पढ़ियो पढ़ियार रहा पढ़ियार नापो जी गतन सई साबित हुआ कि नापो जी बोले कोई सांख ला मुझूज नहीं है विकाने के मारादा सुजान सिंके राज जी काल विकरम से 1772 में केमद्य की सांख लो को तो राज द्रोहों में वासी दे दी गई ता बच्चे खुचे डर के मारे नापसर गाओं छोड़ के लापता हो गए जिनका आद तक कोई अता पता नहीं है अलाकि नापसर एक कस्पा बन चुका है और बहुत परगति पत्फर है लग बग सब जात या बसी हुई है ता परगति में बेलासर से बहुत आगए है कुछ सांक लोग गर भी है पर तो उन में से कोई नापसर जी का वंसर नहीं है बेलासर गाओं सुरुष से ही नोगरी परदान गाओं रहा है जिसका कर्शी वेपस्परलन साइक दंदा रहा है तो दोस्तों कैसे लेगी आपको ये वीडियो अगर आपको ये वीडियो पसंद नहीं हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जूर कर ले जैशी राम